तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के नॉन हिंदी का चैप्टर नंबर 21 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है chikitsa ka chakkar. बहुत ही ज़्यादा ये इंटरेस्टिंग चैप्टर है। जब आप लोग इस कहानी को पढ़ेंगे ना तो बहुत ज़्यादा हंसी आएगी। ये हास्य कहानी है ही है, जिसको पढ़कर हंसी आए, ठीक है। और आप लोगों को मतलब टाइटल से ही मालूम चल जा रहा होगा कि आखिर इस चैप्टर में बताया क्या गया है। chikitsa ka chakkar यानी कि इस चैप्टर में अलग अलग चिकित्सक डॉक्टर्स के बारे में बताया गया है। डॉक्टर्स की वेशभूषा कैसी होती है, अलग अलग डॉक्टर्स अपना अलग अलग नुस्खे, औषधि यानी कि मेडिसिन लिखते हैं वगैरह वगैरह, लेकिन फिर भी जो मरीज़ होता है उसकी बीमारी का इलाज नहीं हो पाता है। वो मरीज़ चारों तरफ चक्कर काटता है, कभी इस डॉक्टर के पास, कभी उस डॉक्टर के पास। कोई डॉक्टर बोलता है कि हाँ हम ठीक कर देंगे, ठीक है। मतलब अलग अलग डॉक्टर की क्वालिटी बताई गई है, उनकी व्यक्तित्व यानी कि पर्सनालिटी बताई गई है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस चैप्टर में जो इस चैप्टर के लेखक हैं bedhab bedhab banarsi, याद रखिएगा इस चैप्टर के लेखक कौन है, bedhab banarsi. bedhab banarsi की तबीयत खराब हो गई रहती है, इनको कोई बीमारी हो गया रहता है और ये अलग अलग डॉक्टर्स के पास जाकर चक्कर काटते हैं कि उनकी चिकित्सा हो जाए यानी कि इलाज हो जाए, लेकिन मतलब ढेर सारे डॉक्टर्स के पास ये चक्कर काट लेते हैं, लेकिन अंत में इनका इनके बीमारी का इलाज नहीं हो पाता है। और इसीलिए ये जिस जिस डॉक्टर के पास गए रहते हैं उस उस डॉक्टर के हुलिये के बारे में इस चैप्टर में बताए हैं और वो वो डॉक्टर जो है किस किस तरह के नुस्खे बताए हैं, किस तरह के औषधियाँ दवाइयाँ वगैरह दी हैं, ये सारा चीज़ जो है ना bedhab banarsi इस चैप्टर में बताने की कोशिश की है। और इसीलिए ये चैप्टर जो है ना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। देखिए इनकी पूरे मतलब कहानी ज़रा समझिए। bedhab banarsi जो है ना वो 35 साल के हट्टे कट्टे आदमी थे, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, इनके अंदर एक भी बीमारी नहीं थी। सबसे बड़ी इनकी खूबी ये थी ना कि ये आज तक कभी बीमार नहीं पड़े थे। 35 साल के हट्टे कट्टे आदमी थे, 35 साल में ये एक बार भी बीमार नहीं पड़े थे, इनकी सबसे बड़ी खूबी थी। और इसीलिए bedhab banarsi जी है ना वो चाहते थे, उनकी इच्छा थी कि वो एक बार बीमार पड़े ताकि गांव वाले जितने भी लोग हैं वो आकर उनकी हाल चाल पूछें और उनके जो परिवार वाले हैं वो उनकी देख रेख करें, ठीक। किसी की भी तबीयत ख़राब होती है तो बाहर वाले आकर पूछते हैं कि क्या हाल चाल है, मतलब ठीक ठाक है तबीयत। उसके बाद से परिवार वाले तो देख रेख करना शुरू कर देते हैं, खाने पीने पर ज़्यादा ध्यान देने लगते हैं, ठीक। तो उसी तरह मतलब bedhab banarsi जी चाहते थे कि मैं भी एक बार बीमार पड़ूँ और जितने भी बाहर वाले लोग हैं वो मुझसे हाल चाल आकर पूछे, मेरे परिवार वाले मेरी देख रेख करें, खाने पीने पर ज़्यादा ध्यान दें, अच्छे अच्छे खाने मिलेंगे और उसके बाद से मेरे जो दोस्त हैं वो मेरे पास आकर मंडली लगाकर बैठे और मुझको दिलासा दे, जिस तरह आकर दिलासा देते हैं लोग उस तरह। ये सारा चीज़ मतलब इनकी इच्छा थी, शौक़ था इनका, और इनकी ये इच्छा पूरी भी हुई। वो कहावत आप लोग सुने भी होंगे, कहा जाता है कि जैसा खाओ अन्न वैसा हो जाए मन, यानी कि जैसा तुम भोजन करोगे वैसा तुम्हारा मन हो जाएगा और जैसा मन वैसा हो जाए तन।
यही हुआ था bedhab banarsi जी के साथ, ठीक है। इनकी मतलब मन की इच्छा तो थी ही कि मैं बीमार पड़ जाऊं, तो मन राजी था बीमार पड़ने के लिए, और उसके बाद से ये अन्न जो है भोजन गलत सलत कर लिए थे, उटपटांग खाना खा लिए थे, ठीक है, तो गलत कॉम्बिनेशन का अन्न खा लिए थे, तो अन्न और मन राजी था बीमार पड़ने के लिए, तो बेचारा तन क्या करे, शरीर में भी बीमारी हो गई। देखिए कैसे, अब मैं आप लोगों को पूरी कहानी बताती हूँ। bedhab banarsi जी एक दिन जो है हॉकी खेल कर आए थे अपने घर, और हॉकी खेल कर आए, कपड़ा उतारे, स्नान यानी कि नहाए धोए, उसके बाद से फ्रेश होकर बाहर निकले, और उनकी जो श्रीमती जी हैं यानी कि उनकी वाइफ, वो बोली कि खाना खा लीजिए। तो bedhab banarsi जी बोले नहीं, मैं वहाँ से रिफ्रेशमेंट नाश्ता करके आया हूँ, जहाँ पर वो हॉकी खेलने गए थे ना, तो वहाँ पर खाना खा कर वो आए थे। तो वही बोले bedhab banarsi जी कि मैं वहाँ पर नाश्ता करके आया हूँ, मैं थोड़ा लेट से खाऊँगा, ठीक, या फिर नहीं भी खा सकता हूँ। तो श्रीमती जी बोली, इनकी वाइफ, कि आप कर लीजिए, खाना खा लीजिए, नहीं तो मैं चली जाऊंगी कहाँ, सिनेमा हॉल फिल्म देखने, फिर उधर से आने में लेट हो जाएगी, तो फिर आप लोग, आपको खाना कौन पूछेगा, उसे अच्छा अभी खा लीजिए। तो bedhab banarsi जी अपनी श्रीमती की बात को काट नहीं पाए और अपनी वाइफ की बात मानते हुए जो है ना वो रात का खाना खाए। देखिए शाम को ये हल्का, देखिए वो रिफ्रेशमेंट नाश्ता चार पाँच बजे करके आए थे, जहाँ पर हॉकी खेलने गए थे वहाँ पर खाना खा कर आए थे, लेकिन फिर भी इनके वाइफ के कहने पर अपनी वाइफ की बात को नहीं काटे और शाम को थोड़ा हल्का भोजन किए। अब देखिए ज़रा ये हल्का भोजन में क्या खाना खाएं, हल्का खाना खाएं। देखिए अब हल्का खाना में ये क्या खाएं, बारह पूड़ियाँ खाएं। देखिए ये हल्का खाना है, बारह पूड़ियाँ खाएं। उसके बाद से आध पाव मलाई खाएं, ये भी हल्का भोजन है। उसके बाद से छः रसगुल्ले गपागप खा लिए, ठीक। सोचिए ये हल्का खाना है तो भारी खाना क्या होता है, ठीक। छः रसगुल्ले प्रसाद जी के यहाँ से आया था, ठीक है, तो वो खा लिए। और रसगुल्ले जो है थुलथुले थे, बहुत रस रस भरी हुई थी और इनसे रहा नहीं गया, खा गए। और उसके बाद से ये सारा खा पी कर और चारपाई पर सोए और नींद लगी, और डायरेक्ट नींद खुली कब, एकाएक रात तीन बजे। और जब रात को तीन बजे नींद खुली तो नाभि के नीचे पेट में दर्द होना शुरू कर हो गया। नाभि के नीचे दाहिनी ओर इनके पेट में दर्द स्टार्ट हो गया और ऐसा लग रहा था कि इनके पेट में कोई सुई लेकर और बहुत ज़ोर ज़ोर से चुभो रहा हो, ठीक है, मतलब इनका पेट में बहुत तेज़ दर्द था। और खाए भी तो थे बहुत हल्का खाना, एक तो स्कूल जहाँ पर हॉकी खेलने गए थे वहाँ पर नाश्ता करके ही आए थे, ठीक, और उसके बाद से शाम को जल्दी ही नाश्ता कर लिए और बहुत हल्का नाश्ता भी किए थे, ठीक। और जब सोए तो पेट में तो दर्द करेगा, ये तो ऑब्वियसली बात है। तो जब पेट में दर्द किया तो तीन बजे रात को इनकी नींद खुल गई। और ये क्या किए, इनके घर में चूरन था गैस के लिए, ये हर घर में नॉर्मली चूरन रहता है, जब किसी को गैस हो जाता है, पेट में दर्द या फिर एसिडिटी वगैरह हो जाती है तो चूरन तो ये नॉर्मली बात है, हर घर में रहता है। तो इनके घर में भी चूरन था वगैरह, गोलियाँ नाम भी दिया है आप लोग के बुक में, औषधियों का राजा और रोगों का रामबाण। इसी तरह वो चूरन और गोली वगैरह रखे थे जो कि पेट के में दर्द होता है या फिर एसिडिटी होती है तो खाया जाता है। तो क्या किए, सभी सभी जितना भी चूरन रखे थे सभी चूरी चूरन और गोलियां निकाल लिए और एक एक करके सब में से खा लिए, ठीक। फिर भी इनका पेट का दर्द ठीक नहीं हुआ, फिर दोबारा खाएँ, फिर भी ठीक नहीं हुआ, दोबारा खाएँ, फिर भी ठीक नहीं हुआ। मतलब इस तरह करते करते सारा चूरन का डब्बा जो है ख़त्म कर दिए, पूरा बोतल ख़त्म कर दिए, गोली की सारा बोतल ख़त्म कर दिए और सुबह तक भी इनके पेट का दर्द जो है वो आराम नहीं हुआ। अब देखिए, जब इनके पेट का दर्द ठीक नहीं हुआ सुबह तक तो डॉक्टर को बुलाना पड़ा। जब डॉक्टर साहब आए तो डॉक्टर साहब सरकारी अस्पताल के थे और ऐसे आए थे कोट पैंट पहनकर, मतलब ऐसा सूट वूट पहनकर आए थे कि लग रहा हो कि प्रिंस ऑफ वेल्स हो, यानी कि वेल्स के राजकुमार हो, ऐसा लग रहा था। डॉक्टर साहब बहुत ज़्यादा ऑफिशियल थे। तो जब आए डॉक्टर साहब तो bedhab banarsi जी से बोले कि अपना ज़बान बाहर निकालिए। ज़बान बाहर निकाले लेखक, ठीक है। और उसके बाद से ये जो डॉक्टर साहब है लाइट जलाकर और ज़बान देखने लगे एकदम ध्यान से, ठीक। और उसके बाद से बोले कि कोई घबराने की बात नहीं है डॉक्टर साहब, और दवा दिए और बोले कि ये लीजिए दवा मंगा लीजिएगा, मैं लिख दे रहा हूँ दुकान से, गर्म पानी बोतल में भर लेना है और उसके बाद से सेकाई करना है पेट पर। ऐसा होता है, मतलब डॉक्टर बोलता है कि बोतल, कांच का बोतल बोलता है और उसमें गर्म पानी भर लो और सेकाई करो तो उस तरह दर्द ठीक होता है, मतलब आराम राहत मिलती है। तो उसी तरह ये जो डॉक्टर साहब है वो बोले कि पानी गर्म कर लो और बोतल में भर लेना और उसके बाद से सेकाई करना, ठीक। और उसके बाद से डॉक्टर साहब चले गए। दवा आया, दवा खाएँ bedhab banarsi जी, ठीक। और उसके बाद से सेकाई का सिलसिला शुरू हुआ, मतलब बोतल में पानी भरकर गर्म और पेट पर सेका जाने लगा। सेकते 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 क्या हुआ, इनके पेट पर छाले पड़ गए, लेकिन इनका जो दर्द था वो आराम नहीं हुआ। और देखते ही देखते सुबह से शाम भी हो गई, तीन दिन गुजर गए और bedhab banarsi जी जो है ना अपने पेट का दर्द जो है वो बर्दाश्त कर रहे थे, बर्दाश्त कर रहे थे। बहुत ज़्यादा ये साहसी आदमी थे, बर्दाश्त भी कर रहे थे। और इन तीन दिनों में जो है ना गांव के लोग जो है वो आना शुरू कर दिए थे इनका हाल चाल पूछने के लिए। और भाई इनकी इच्छा भी थी कि मैं बीमार पड़ूँ और लोग जो हैं गाँव के लोग वो मेरे से मेरी हाल चाल पूछने के लिए आए, मुझे दिलासा देने के लिए राय दें, ठीक। और उसके बाद से घर वाले जो हैं वो मेरी देख रेख में लग जाए, मुझे समय समय पर खाना मिले। तो इनकी इच्छा पूरी हो रही थी। गांव के लोग जो है एक एक करके आना शुरू कर दिए थे और जितने लोग आ रहे थे उतना ही ज़्यादा राय दे रहे थे, ठीक है, उतना ही ज़्यादा नुस्खे बता रहे थे। कोई बोल रहा था हींग पिला दो, कोई बोल रहा था चूना खिला दो, मतलब खाने के लिए सिर्फ जूते बाकी रह गए थे और कोई चीज़ बाकी नहीं थी जिसको लोगों ने ना बताया हो, ठीक है। मतलब तरह तरह के लोग और तरह तरह के बातें, ठीक। और मतलब जितने ज़्यादा लोग आ रहे थे उतना ही ज़्यादा नुस्खे बता रहे थे, उतना ही ज़्यादा अपने अपने राय दे रहे थे। तो इस तरह हो गया था इनके साथ और तीन दिन गुजर गए। अब इन तीन दिनों में इनकी ये जो दर्द, इनका जो दर्द है वो बर्दाश्त करते अब ये थक चुके थे। तो अब इनके परिवार वाले डिसाइड किए कि भाई अब दूसरे डॉक्टर को बुलाया जाए। तो दूसरे डॉक्टर को बुलाया गया। डॉक्टर का नाम था चूहानाथ कातर जी। सुनकर तो आप लोगों को हंसी आ रही होगी, लेकिन इसमें ना लेखक की bedhab banarsi जी की दोष है, ना ही मेरी दोष है। जो चूहानाथ कातर जी का नाम रखा है इनके माँ बाप का दोष है। पता नहीं क्या सोचकर इनका नाम रखे थे चूहानाथ, और कोई नाम नहीं मिला होगा। ठीक, चूहानाथ कातर जी आए, ठीक, और उसके बाद से इनकी फ़ीस देख लीजिए आठ रुपये थी प्लस एक रुपया गाड़ी का भाड़ा, तो टोटल नौ रुपया। और उसके बाद से रात को आए थे, तो जिस तरह कुछ लोगों का मतलब रात का सौंदर्य खूबसूरती बढ़ जाती है, उसी तरह चूहानाथ कातर जी की रात को फ़ीस बढ़ जाती है। मतलब कुल मिलाकर ये ज़्यादा फ़ीस लिए थे चूहानाथ कातर जी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, फ़ीस ज़्यादा ही ले अगर ठीक कर दे बीमारी को तो इससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती है। तो ये पहुँचे हुए डॉक्टर थे, मतलब कुछ काच ये ठीक थे चूहानाथ कातर जी, और इनफैक्ट ठीक क्या थे, बहुत ही अच्छे थे। ये ठीक कर दिए बीमारी को। क्या किए, आए तो फटाफट बोले घर पर कि पानी गर्म करो भाई, पानी गर्म करवाएं। उसके बाद से जब तक पानी गर्म हो रहा था भेज दिए दवा के दुकान पर दवा लाने के लिए। फटाफट दवा भी आ गया, पानी भी गर्म हो गया। उसके बाद से निकाले इंजेक्शन फटाफट चूहानाथ कातर जी, और उसके बाद से इंजेक्शन निकाल कर और जो है ना bedhab banarsi लेखक के पेट में इंजेक्शन दे दिए, ठीक। और उसके बाद से एक बोतल शीशी दिए छोटा सा दवा का, और अठा जो कि अठारह आने की मिलती थी, और वो बोले कि लीजिए ये रोज़ आप लोग आपको खाना है, अठारह आने की मिलती है, किसी भी मेडिकल की दुकान पर जाइएगा आराम से मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद से डॉक्टर साहब चले गए, ठीक। उसके बाद से bedhab banarsi जी आराम से सोए, और जब जब सो कर उठे ना तो ऐसा लग रहा था कि इनके शरीर में कुछ बीमारी ही नहीं हुई है, मतलब इनका दर्द क्या हो गया था, छू मंतर। अगले ही दर, अगले ही दिन दर्द क्या हो गया, रफू चक्कर हो गया। ऐसा लगा था इनको कुछ हुआ ही नहीं था, ठीक। मतलब ये जो चूहा ना चूहानाथ कातर जी डॉक्टर थे, ये बहुत पहुँचे हुए डॉक्टर थे, इनका जो है ना बीमारी का इलाज कर दिए, ठीक है, ठीक हो गया इनका पेट का दर्द, सब पहले जैसे स्वस्थ हो गए, ठीक। लेकिन ये जो शीशी दिए थे चूहानाथ कातर जी, छोटा सा, जो अठारह आने की मिलती थी उस वक्त, अठारह आना बारह आना इस तरह सब चलता था, ये बहुत पहले की कहानी बताई जा रही है। तो वो अठारह आने की शीशी जो है ना वो रोज़ खाते थे bedhab banarsi लेखक, ठीक। अब देखिए दो सप्ताह स्वस्थ होने में लगा, यानी कि दो सप्ताह दो हफ्ता लग गया bedhab banarsi जी को पूरी तरीके से स्वस्थ होने में, हेल्दी होने में। और जब पूरी तरीके से ठीक हो गए तो पंद्रह दिन के बाद ये डॉक्टर साहब, ये यही डॉक्टर चूहानाथ कातर जी के पास गए थे धन्यवाद कहने के लिए। जो पेट का दर्द बड़े बड़े चूरन, बड़े बड़े गोलियां दूसरे डॉक्टर नहीं ठीक कर पाए, वो आप ठीक कर दिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, ठीक है। तो चूहानाथ कातर जी बोले कि शुक्र हो आपकी श्रीमती जी की कि वो छः घंटे पहले ही फ़ोन कर कर मुझे बुला ली, नहीं तो पता नहीं क्या होता ये मैं भी नहीं बता सकता था, आपको अपें अपेंडिसाइटिस हो गई थी, ठीक है। मतलब और उसके बाद से मतलब आप जानते ही हैं डॉक्टर जब कोई बीमारी ठीक कर देता है तो अपनी बड़ाई करना शुरू कर देता है। तो वही bedhab banarsi जी डॉक्टर के पास गए थे तो ये चूहानाथ कातर जी अपना बड़ाई मतलब बहुत ज़्यादा कर रहे थे। अब तरह तरह की बीमारियों के नाम बताने लगे, ख़तरनाक ख़तरनाक बीमारियाँ, अगर ऐसे नहीं करते तो ये हो जाता वो हो जाता, मतलब इतने ख़तरनाक ख़तरनाक बीमारी का नाम बताए कि जिसको अनपढ़ तो दूर पढ़ा लिखा इंसान भी उसका नाम सही तरीके से नहीं ले सकता हो, ठीक। और उसके बाद से फटाफट bedhab banarsi जो है डॉक्टर साहब को धन्यवाद बोलकर फटाफट घर पर आ गए। उतना खतरनाक खतरनाक सुनकर उनके अंदर डर ही आ गई थी, ठीक है। और उसके बाद से अभी एक सप्ताह भी नहीं हुआ था, पंद्रह डॉक्टर साहब के पास गए हुए अभी एक सप्ताह भी नहीं हुआ था कि दो बजे दिन में एकाएक सिर में और शरीर में दर्द होना स्टार्ट हो गया फिर से। अब तो पेट में सिर्फ दर्द था, पूरे शरीर में और सिर में, मतलब ऐसा लग रहा था इनका सिर फट जाएगा, उस तरह बहुत तेज़ सिर में दर्द शुरू हो गया, ठीक है। और उसके बाद से इनको वही बात डॉक्टर साहब चूहानाथ कातर जी की बात याद आने लगी। उसी में से मतलब इनको लग रहा था उसी में से मुझे एक बीमारी तो नहीं हो गई, जो ख़तरनाक ख़तरनाक बत, नाम बताए थे उसी में से कहीं मुझे एक बीमारी तो नहीं, मतलब इनके अंदर ख्याल आने लगा मतलब ख़तरनाक ख़तरनाक बीमारियों का, ठीक। सिर में दर्द और शरीर में दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा था, तो फिर से चूहानाथ कातर जी के पास मतलब इंसान एक आदमी को भेजा गया कि जाओ बुला कर लाओ, ठीक। लेकिन जब वो आदमी गया तो चूहानाथ कातर जी थे ही नहीं, ठीक, वो कहीं गए हुए थे। तो फिर फटाफट अब किसी भी तरह किसी भी डॉक्टर को बुलाना था, क्योंकि सिर और शरीर में पूरे तरीके से दर्द फैला हुआ था, बहुत तेज़ दर्द कर रहा था। तो अब देखिए एक आदमी को भेजा गया और चिकित्सक चिकित्सा मार्तंड कविराज पंडित सुखदेव शास्त्री इनको बुलाया गया। क्या नाम है ये? चिकित्सा चिकित्सा मार्तंड है, नाम है कविराज पंडित सुखदेव शास्त्री, ये पंडित हैं, इनको बुलाया गया। लेकिन जब इनको भेजा गया बुलाने के लिए तो ये पता नहीं श्लोक वगैरह के बारे में बताने लगे और ऐसा बात किए और बोल दिए कि जब ये ख़त्म हो जाएगा, ग्रह वगैरह कट जाएगा तो मैं तब आऊँगा। लेकिन फिर भी भेजा गया। तो बहुत ज़्यादा आप बोल सकते हैं ज़िद करने पर ये जो पंडित जी आए हैं, पंडित जी हैं वो आए, वो भी नहीं तो पालकी पर आए, ठीक है, जिस तरह औरतें पालकी पे आती है उसी तरह ये भी आए और धोती कंधे पर सफ़ेद दुपट्टा, धोती पहने हुए थे, कंधे पर सफ़ेद दुपट्टा और जनेऊ, जनेऊ वो पतला सा धागा होता है बांधा जाता है, वही बांधे हुए थे और कंधे पर सफ़ेद दुपट्टा था। ऐसा लग रहा था कि ये कुश्ती लड़कर आए हुए हो, ठीक है। और आए और पाँच मिनट तक एक हाथ की नब्ज़ पकड़े हुए और देख रहे थे, एक हाथ की नब्ज़ नब्ज़ ये पकड़ा जाता है ना यहाँ पर, देखते हैं लोग डॉक्टर साहब हाथ पकड़ कर, तो एक एक हाथ को पाँच मिनट पकड़ कर देखें, फिर दूसरे हाथ को पाँच मिनट, यानी कि टोटल दस मिनट लगाएं। और उसके बाद से दवा दिए पंडित जी। जब दवा दिए और बोले कि ये दवा खाइए आराम हो जाएगा, ठीक है। और वो होते हैं ना पंडित जी तरह तरह के वो श्लोक वगैरह क्या क्या बताने लगते हैं, ठीक है। तो वो बताना शुरू कर दिए। इनकी बात मतलब कोई नहीं समझ पा रहा था। उसके बाद से पंडित जी लास्ट में बोले कि लीजिए ये दवा खाइए और उसके बाद से आपका ठीक हो जाएगा, ठीक। इनका मतलब एक भी बात लोगों को नहीं समझ में आया, क्या क्या बोल गए कुछ नहीं समझ में आया, बस इतना समझ में आया कि ये लीजिए दवा खाइए ठीक हो जाएगा, और पंडित जी चले गए। जो bedhab banarsi है वो दवा खाएँ तो मतलब इनका कुछ काश तो आराम हुआ, लेकिन फिर भी पूरी तरीके से आराम नहीं हो पाया था। थोड़ा देर के लिए आराम हुआ, लेकिन फिर से सर में दर्द और पेट दर्द और पूरा शरीर दर्द शुरू हो गया, ठीक, बहुत तेज़। तो अब जो है ना इनके पास bedhab banarsi जी के पास इनके दोस्त आए थे, मंडली लगाकर बैठे हुए थे। अब इनके दोस्त राय कर रहे थे, डिसाइड कर रहे थे कि अब क्या किया जाए, अब हकीम को बुलाया जाए। हकीम को अब बुलाया गया। हकीम साहब आए। अब हकीम साहब का देखिए, ये बंददार कुर्ता पहने थे, बनारसी लोटे की तरह टोपी पहने हुए थे और पाँव में पजामा ऐसे पहने हुए थे जैसे कि लग रहा हो कि मतलब जो इनका पजामा सिला है ना, जो भी आप बोल सकते हैं टेलर, जो भी दर्जी इनका पजामा सिला हो, वो उस पजामे को चूड़ीदार पजामा बनाने वाला था, सिलने वाला था, लेकिन उसने, वो दर्जी बहुत ज़्यादा ईमानदार था, वो एक भी कपड़ा चुराया नहीं और पूरा का पूरा ढीला पजामा सी दिया <laughs> सिल दिया था, ठीक है। तो इनका पजामा बहुत ज़्यादा ढीला ढाला था और ये पतले दुबले थे और ये ऐसे थे, मतलब हकीम साहब ऐसे थे, ऐसा लग रहा हो कि मतलब दूसरों का इलाज करते करते मतलब अपने अपना जो स्वास्थ्य है स्वास्थ्य है दूसरों को दे दिए हो और ख़ुद पतले हो गए हो, ठीक है। तो ये पतले दुबले थे और आए, और जब आए हकीम साहब तो bedhab banarsi जी सलाम किए, सलाम वालेकुम हकीम साहब। तो हकीम साहब वालेकुम अस्सलाम बोले बहुत खुशी के साथ मुस्कुराकर, और क्या हुआ है ऐसे पूछे, और उसके बाद से ये भी हाथ का नब्ज़ देखे, पकड़े, और उसके बाद से ये नुस्खे बताएं, दवा दिए और बोले कि एक बात ध्यान रखिएगा, ये डेट फेल दवा मत मंगाइएगा, एक्सपायर हुआ हुआ, आप मेरे दुकान से दवा ख़रीद लीजिए, वहाँ पर मतलब ताज़ा दवा मिलता है, ठीक है। तो वहाँ से दवा भेजा गया और जो bedhab banarsi है वो दवा खाएं, तो इस दवा से भी कुछ काच आराम हुआ, लेकिन पूरी तरीके से ठीक नहीं हो पाया, ठीक है। जब पूरी तरीके से ठीक नहीं हो पाया, इसी तरह मतलब कुछ दिन गुजर गए, ठीक है। कोई अब जो है ना दो तीन दिन इसी तरह हो गया, इसी तरह बर्दाश्त कर रहे थे bedhab banarsi जी, और घर वाले, बाहर वाले और गांव के लोग सब बहुत इकट्ठा हो गए थे। अब राय कर रहे थे कि अब क्या किया जाए, अब लखनऊ लेकर चला जाए। कुछ लोग बोल रहे थे कि नहीं एक्सरे करवाया जाए, कुछ लोग बोल रहे थे कि नहीं होम्योपैथिक का दवा खिलाइए, होम्योपैथिक जो है ना उसमें जादू होता है, जादू, तरह तरह के बात होने लगे। गांव वाले अलग ही बात कर रहे थे, ठीक है, घर वाले अलग ही बात कर रहे थे। अब ये लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि क्या किया जाए, ठीक है। और उसके बाद से bedhab banarsi जी के जो ससुर जी थे वो भी मतलब कुछ डॉक्टर को बुला कर लेकर आए थे और इस मतलब bedhab banarsi जी के जो अपने लोग थे वो कुछ कुछ डॉक्टर को मतलब लेकर आ ही जा रहे थे दिखाने के लिए, लेकिन इनका कोई भी डॉक्टर ठीक नहीं कर पाया, चारों तरफ से ये घूम चुके थे। अब अंत में एक चीज़ बाकी रह गया है, पता है क्या? bedhab banarsi जी की नानी की मौसी आई थी और इनको बहुत प्रेम से देख रही थी। कुछ देर तक देखी और फिर बोली कि मैं जानती थी, मैं पहले ही सोच रही थी कि ये कुछ ऊपरी खेल है, बस यही बाकी रह गया था। ठीक, bedhab banarsi जी को कुछ समझ में नहीं आया, ये पूछे ये ऊपरी खेल क्या होता है मौसी जी? ठीक, तो इनकी जो मौसी जी हैं वो बोली कि चुप हो, हर चीज़ किताब में थोड़ा ना लिखा रहता है। ठीक है, ये भूत चुड़ैल का साया होता है ना, तो कोई भी दवा भी इलाज नहीं कर पाता है, ये ऊपरी साया है, भूत चुड़ैल का साया लग रहा है, हो गया है। ठीक है, अब ये बात सुनकर bedhab banarsi की जो श्रीमती जी है, वाइफ, अब एक औरत बोलेगी तो दूसरी औरत तो सपोर्ट करेगी ही पक्का, तो वो भी सपोर्ट करे, हाँ सही बोल रही है मौसी जी, लग रहा है कुछ ऊपरी खेल है, भूत चुड़ैल का साया है। और इस मतलब ये सबसे बड़ी डेंजर बात होती है, ये लोग विश्वास कर लेते हैं ना कि भूत चुड़ैल का साया है, ये बहुत मतलब ऐसा कुछ भी नहीं होता है। और ये बात आ गई, अब भूत चुड़ैल वाला बात आ गया कि भूत चुड़ैल का साया है। ठीक, लेकिन bedhab banarsi जी इस पर विश्वास नहीं करते थे, वो बोले कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, मैं किसी ओझा के पास नहीं जाऊंगा। ठीक है, और उसके बाद से अंत में डिसाइड हुआ कि bedhab banarsi जी को लखनऊ लेकर जाया जाएगा। ठीक, अब बात हुई लखनऊ लेकर जाने की, सारा सामान जो है वो तैयार कर, कर लिया गया था लखनऊ जाने के लिए। अब ये लोग लखनऊ जाते ही, लेकिन फिर से एक डॉक्टर आ गया और लेखक से बोला कि ज़रा अपना मुंह खोलिए तो, तो लेखक जो है अपना मुंह खोले तो वो डॉक्टर जो है लाइट जलाकर उनके मुंह में देखा और उसके बाद से ज़ोर से हंसा। अब डॉक्टर को ज़ोर से हंसते हुए देखकर bedhab banarsi जो है ना वो शॉक्ड हो गए कि आखिर ये हंस क्यों रहा है इतना। तो डॉक्टर बोला कि देखिए कोई घबराने की बात नहीं है, इनको जो है ना पायरा, पायरिया हो गया है और पायरिया होने की वजह से इनके दांत में जो है ना जहर बन रहा है। ठीक है, और जो भी ये भोजन कर रहा है दांत से होकर इनके पेट में चला जा रहा है जहर, जिसकी वजह से ये सारा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है। ठीक, तो आप क्या कीजिए, किसी अच्छे दंत चिकित्सक के पास जाइए और वहाँ पर जाकर अपना सारा दांत निकलवा लीजिए। वो डॉक्टर बोला। अब ये बात सुनकर भाई bedhab banarsi जी की हालत ख़राब हो गई, वो चिंतित हो गए कि सारा दांत निकलवाना पड़ेगा। ठीक है, पता लगवाएं तो इनको मालूम चला कि एक दांत निकलवाने में 3 रुपया लगता है, उस वक्त 3 रुपया मतलब बहुत ज़्यादा था। ठीक है, तो एक दांत को निकलवाने में 3 रुपया, तो सारा दांत निकलवाया जाएगा तो 96 रुपीज़ होगा, 96 रुपया होगा। ठीक, और फिर दोबारा दांत लगवाया जाएगा तो 150 रुपया लगेगा। ठीक, और दांत उ-, निकलवाना भी है, ठीक है, पैसा भी मेरा लगेगा, दर्द भी मुझे ही होगा, दर्द भी सहना पड़ेगा, पैसा भी लगेगा, नहीं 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 नहीं, ठीक है। लेकिन फिर भी लेखक जो है वो बहुत ज़्यादा सोचे और उनको मतलब ऐसा लास्ट में लगा कि मुझे अब दांत उखड़वा ही लेना चाहिए, शायद ये जो डॉक्टर है वो सही बोल रहा है, अब मुझे दांत उखड़वा लेना चाहिए। अब ये दांत उखड़वाने के लिए भी राज़ी हो गए, गए अपने श्रीमती जी के पास, अपनी वाइफ के पास, पैसा मांगने के लिए कि भाई पैसा दो तभी तो मेरा दांत उखड़ाएगा। तो उनकी जो वाइफ है वो बोली कि चुप रहिए, आज वो डॉक्टर बोल रहा है दांत उखड़वा लो, कल बोलेगा कि बाल उखड़वा लो, परसों बोलेगा नाक नोचवा लो, फिर बोलेगा कि आँख निकलवा दो, जो बोलेगा वो आप करेंगे? चुपचाप ढंग से खाना खाइए, समय पर खाइए, पंद्रह दिन में आप ठीक हो जाएंगे। डांट कर मतलब बोली, डांट लगाई, ठीक। तो bedhab banarsi जी हैं वो बोले कि जब अपना ही इलाज करवाना था, अपना ही दवा करवाना था, तो चारों तरफ मुझे क्यों चक्कर लगवाई, यही कर देना चाहिए था पहले ही, जब यही करना था तो अपना ही इलाज करवाना था, खुद से दवा करना था तो। तो अब जो है bedhab banarsi जी कहीं नहीं गए और ख़ुद उनकी जो वाइफ है वो अच्छा खाना, हेल्दी खाना बनाती थी और वो खाते थे। और यहीं पर जो है ना आप लोगों का पूरा कहानी ख़त्म होता है। ये हो गया आप लोगों का चैप्टर नंबर 21 कंप्लीट। मतलब ये इस चैप्टर में बताने की कोशिश की गई है कि एक मरीज़ जो कि उसके जो भी बीमारी है वो अपनी बीमारी को लेकर, अपनी बीमारी का इलाज कराने के लिए, चिकित्सा कराने के लिए चारों तरफ चक्कर लगाता है। कभी इस डॉक्टर, कभी उस डॉक्टर, कभी हकीम, कभी पंडित, मतलब चारों तरफ चक्कर लगा लेता है, लेकिन फिर भी उसका जो बीमारी है उसका चिकित्सा, उसके बीमारी का इलाज नहीं हो पाता है। तो इसीलिए इस चैप्टर का नाम क्या रखा गया है, chikitsa ka chakkaar, यानी कि चिकित्सा कराने के लिए, इलाज कराने के लिए, ट्रीटमेंट कराने के लिए आजकल सबसे ज़्यादा लोग जो है वो चक्कर लगाते रहते हैं, कभी इस डॉक्टर के पास, कभी उस डॉक्टर के पास, और हर डॉक्टर अपना अपना विशेषता, क्वालिटी बताता है, कोई भी अपना बुराई नहीं करता है, ठीक है। सब बोलता है डॉक्टर कि ठीक हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। और इस तरह जो है ना एक मरीज़ को चिकित्सा कराने के लिए यानी कि ट्रीटमेंट कराने के लिए चारों तरफ चक्कर लगाना पड़ता है, लेकिन अंत में उसका कहीं इलाज नहीं हो पाता है, ठीक है। और कोई कोई मरीज़ होता है और अंत में होता ही है, मतलब कहीं पर भी इलाज नहीं हो पाता है, तो यही लास्ट में बात आती है कि भाई भूत प्रेत का चक्कर है, भूत प्रेत का साया है, ठीक, ओझा से दिखाओ भाई, तो इस तरह की बात आ जाती है। तो ये था आप लोगों का पूरा चैप्टर। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।